हेलो फ्रेंड, मैं अभिषेक शर्मा आपका टेक्निकल क्लासेस में स्वागत कर रहा हूं। और आज अपन ये बात कर रहे हैं यहाँ पे एग्जांपल नंबर 3.8 की। तो देख लेते हैं क्या है। A circular steel rod ABCD, जो कि आपको दिख रही है ABCD different cross sections is loaded as shown in figure 3.10। आपको दिखाई दे रहा है डिफरेंट डिफरेंट लोड लगे हुए हैं। Find the maximum stresses induced in the rod and its deformation, यानी कि सबकी STRESSES भी बतानी है और deformation भी बतानी है। और यहाँ पे आपको यंग्स मॉडुलस आपका 200 गीगा पास्कल दे रखा है, यानी कि सबका सेम। तो आप इसको क्या है कि पार्ट्स के हिसाब से कर लीजिए, क्योंकि एक हॉलो सेक्शन दिख रहा है CD वाला, तो मैंने CD वाला हॉलो सेक्शन आपका यहाँ पे बना लिया। ये आपका हॉलो सेक्शन हो गया, this is CD। उसके बाद एक बीच वाला पार्ट दिख रहा है आपका, this is the BC, और एक ऊपर वाला पार्ट दिख रहा है, this is AB। Clear. तो आपको सबसे पहले दिख रहा है कि जो आपका CD वाला सेक्शन है यहाँ पे इस पर लोड कितना लग रहा है, 25 टेंसाइल, तो 25 टेंसाइल मैंने लगा दिया। अगर मैं BC वाले की बात करूँगा तो ध्यान से देखेंगे कि 25 टेंसाइल तो लगा था, 50 कंप्रेसिव हो गया, तो अब इस पर कितना हो गया, 50 हटने के बाद 25 कंप्रेसिव। क्लियर। जब मैं ऊपर आया तो मुझे दिखाई दिया कि 25 टेंसाइल, 100 टेंसाइल और उसमें से 50 चला गया, तो 125 में से 50 गया तो 75 आपका क्या हो गया, 75 टेंसाइल। इसके बाद यहाँ पे देखेंगे तो इसका आउटर डायमीटर आपको दे रखा है कि ये 50 है। इसका इनर डायमीटर आप देखेंगे, नोटिस करेंगे तो 30 है, क्योंकि इसका आउटर डायमीटर 50 दिख रहा है मेरे को, और इसका आउटर डायमीटर कितना दिख रहा है मेरे को, 70, क्योंकि ये सब सॉलिड है, ये सॉलिड और ये ऊपर वाला हॉलो दिया है। तो इसका एरिया मैं यहीं पे देख लेता हूँ कि अगर मैं एरिया ऑफ CD की बात करूँगा तो कितना आ जाएगा, पाई बाई 4 50 का स्क्वायर माइनस के 30 का स्क्वायर। वही एरिया ऑफ BC की बात करूँगा तो पाई बाई 4 50 का स्क्वायर हो जाएगा। एरिया ऑफ AB की बात करूँगा तो कितना हो जाएगा, पाई बाई 4 70 का स्क्वायर हो जाएगा। ये सबका कांस्टेंट है। एल यहाँ पे देख लीजिए, ये आपको दिया है 1 मीटर, ये दिया है आपको 2 मीटर और ये दिया है आपको 1 मीटर। बस अब आपको क्या क्या फॉर्मूले के अंदर वैल्यू पुट करनी है। तो फॉर्मूले के अंदर वैल्यू पुट क्या होगी, total length is equal change in length of CD, change in length of BC और change in length of AB। तो P अलग है, E constant है, तो E मैंने बाहर ले लिया। P की वैल्यू पहले के लिए हो रही है 25, तो 25 इंटू 10⁻³ हो जाएगी। लेंथ इसकी 1000 है, ओवर एरिया की वैल्यू आपको लिख रखी है मैंने यहाँ पे पाई बाई 4 50 का स्क्वायर माइनस के 30 का स्क्वायर प्लस दूसरे की बात कर लेते हैं, लोड हो गया मेरा 25 कंप्रेसिव, तो ये हो गया यहाँ पे माइनस साइन, तो 25 इंटू 10⁻³ हो जाएगा। लेंथ हो गई 2000 क्योंकि 2 मीटर दिया है, एरिया हो गया मेरा पाई बाई 4 और ये हो गया 50 का स्क्वायर प्लस ऊपर टेंसाइल है, तो पर वो टेंसाइल कितना है मेरा, ध्यान से देखिए 75 75 into 10 power 3, length मेरी 1 मीटर तो 1000 पाई बाई 4 और डी की वैल्यू होगी मेरी 70 का स्क्वायर। तो अब आपको क्या है कि ये पार्ट्स को आपको सॉल्व करना है, ई की वैल्यू आपको 200 इंटू 10 पावर 3 लगानी है और आपका आंसर आ जाएगा। आंसर कितना आ जाएगा देख लीजिए। टोटल deformation की वैल्यू, पहला टेंसाइल, दूसरा कंप्रेसिव माइनस में, तीसरा 0.069। STRESSES कैसे निकालेंगे आप, क्योंकि आपको लोड सबका पता है। सिग्मा CD की मैं बात करूंगा तो सिग्मा CD की हो जाएगा लोड, तो लोड आपको पता है कितना 25, और एरिया मैंने भी आपको बताया पाई बाई 4, 50 का स्क्वायर माइनस के 30 का स्क्वायर। क्लियर। सिग्मा BC की वैल्यू कितनी होगी, माइनस के 25 कंप्रेसिव है, पाई बाई 4, 4 ऊपर चला गया, 50 का स्क्वायर। सिग्मा AB की बात करूंगा तो कितना हो जाएगा 75 into 10 power 3 over pi 5 4, और ये कितना हो जाएगा आपका 70 डायमीटर दे तो 70 का स्क्वायर। तो ये आपके सब मेगा पास्कल्स में आ जाएंगे। अगर आपको वीडियो समझ में आई है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, शेयर ज़रूर करना। Thank you for watching guys, thank you so much, thank you.